raj khosla साहब ने हिंदी सिनेमा जगत में बहुत ही बेहतरीन फिल्में दी हैं बतौर Director. वह एक प्रोड्यूसर भी थे और screenwriter भी थे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि raj khosla साहब की फिल्मों के बारे में और कितनी फिल्में उन्होंने डायरेक्ट की और कौन-कौन सी फिल्में उन्होंने डायरेक्ट की हैं दोस्तों। तो आइए, सबसे पहले गुजारिश है कि हमारे साथी लोग जो है वीडियो तो ज़रूर देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब चैनल को नहीं करते दोस्तों। कृपया प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकॉन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपके पास हमारी जितनी भी वीडियो की जानकारी है वो सबसे पहले आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। raj khosla साहब एक बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया film director थे। उन्होंने लगभग 27-28 के करीब फिल्मों में डायरेक्शन दी है, प्रोड्यूस भी कुछ फिल्में उन्होंने की हैं और स्क्रीन राइटिंग भी उन्होंने दोस्तों की है। उनका जो जन्म है वो 31 मई सन 1925 को Rahon, नवा शहर जो Punjab में एक Rahon एक कस्बा है, वहाँ उनका जन्म हुआ था बेसिकली। और इनका देहांत 9 जून सन 1951 में, माफ़ करना, 91 में इनका देहांत हो गया था दोस्तों। तो वो मुंबई में हुआ था। आइए अगर बात करते हैं इनके जो कैरियर में इन्होंने फिल्में दी हैं, बेहतरीन फिल्में इन्होंने दोस्तों दी हैं। राज कपूर साहब भी एक बहुत बड़े Director थे, लेकिन अगर बात आज raj khosla साहब की हो रही है और Guru Dutt बहुत प्रभावित थे इनके ऊपर, इनसे, और देव साहब भी बहुत इनसे प्रभावित थे। सबसे पहले जो फिल्म आई थी इनकी, उसका मिलाप फिल्म आई थी, तो देव साहब ने इनको वो फिल्म बतौर ए एज ए Director इनको दिलवाई थी दोस्तों। C.I.D फिल्म भी मशहूर फिल्मों में आती हैं। Woh Kaun Thi, Mera Saaya, Mera Gaon Mera Desh, पता नहीं कितनी बेहतरीन फिल्में, बढ़िया से बढ़िया, एक से बढ़कर एक इनकी फिल्में आई हैं दोस्तों। मिलाप जो थी सन 1955 में फिल्म आई थी। C.I.D फिल्म थी जो 1956 में फिल्म आई थी। क्या बात है, कमाल की फिल्म थी, सुपर डुपर हिट हुई थी। काला पानी फिल्म आई थी इनकी 1958 में। सोलहवां साल भी उसी वर्ष दोस्तों 1958 में फिल्म आई थी। बम्बई का बाबू वो 1960 में आई थी। ज़्यादातर ये फिल्में थी जो पहले उस दौर में देव साहब के साथ ही इन्होंने ज़्यादा काम किया था उस समय। एक मुसाफिर एक हसीना, ये फिर थोड़ा बदलाव आया, उन्नीस सौ बासठ में ये फिल्म आई थी। Woh Kaun Thi 1964 में ये फिल्म आई थी। Mera Saaya 1966 में। कमाल की फिल्में हैं, सुपर डुपर हिट फिल्में रही हैं, ज़्यादातर हिट रही हैं इनकी।
फिल्में दो बदन आई थी, मनोज कुमार साहब थे, आशा पारेख थे, उसके गीत कौन भूल सकता है। अनीता उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में अनीता फिल्म आई थी दोस्तों। चिराग उन्नीस सौ उनहत्तर में आई थी इनकी फिल्म। दो रास्ते उन्नीस सौ उनहत्तर में आई थी फिल्म। Mera Gaon Mera Desh सन उन्नीस सौ इकहत्तर में आई थी फिल्म। शरीफ बदमाश एक फिल्म आई थी, देव साहब की फिल्म थी, उन्नीस सौ तिहत्तर में फिल्म आई थी वो। आगे बढ़ते हैं इनकी फिल्मों के बारे में और भी। कच्चे धागे एक फिल्म आई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में ही वो फिल्म आई थी। प्रेम कहानी कमाल की फिल्म थी वो भी उन्नीस सौ पचहत्तर में raj khosla साहब की यह फिल्म आई थी दोस्तों। नहले पे दहला सुनील दत्त साहब की थी, नहले पे दहला सायरा बानो थी उसमें, उन्नीस सौ छिहत्तर में वो फिल्म आई थी दोस्तों। Main Tulsi Tere Aangan Ki, क्या बात है जी, कमाल की फिल्म थी वो भी। तो, तो दो प्रेमी एक उन्नीस सौ अस्सी में उनकी फिल्म आई थी। ये सारी फिल्में जो अधिकतर फिल्में इनमें डायरेक्शन दी थी उन्होंने। Dostana उन्नीस सौ अस्सी में आई थी, दासी एक फिल्म आई थी उन्नीस सौ इक्यासी में दोस्तों। तो तेरी मांग सितारों से भर दूं उन्नीस सौ बयासी में फिल्म आई थी। माटी मांगे खून उन्नीस सौ तिरासी में दोस्तों एक फिल्म आई थी दोस्तों। सनी एक फिल्म आई थी जिसमें इन्होंने डायरेक्शन दी थी, उन्नीस सौ चौरासी में वो फिल्म आई थी। मेरा मेरा दोस्त मेरा दुश्मन उन्नीस सौ चौरासी में आई थी फिल्म। नकाब उन्नीस सौ उन्यासी में आई थी, नाइनटीन एट्टी नाइन में नकाब फिल्म आई थी। उसके अलावा इन्होंने एक फिल्म प्रोड्यूस भी की थी, वो थी दो चोर, जो उन्नीस सौ बहत्तर में फिल्म दोस्तों आई थी। फिल्म अच्छी खासी वो भी चली थी फिल्म। दोस्तों ये तो थी इन पूरी एक जानकारी इनकी फिल्मों के बारे में ही, raj khosla साहब की जो फिल्में थी दोस्तों। तो इनके बारे में, इनकी पूरी Biography के बारे में भी एक अगले वीडियो में नेक्स्ट टाइम हम आपको इसकी भी जानकारी आपको देने जाएंगे ज़रूर दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।